Welcome guys, आज हम ब्राह्मी के बारे में बात करेंगे, वो भी न्यूट्रीलाइट की। ये बहुत दिव्य औषधि होती है और ये Mental health के लिए बहुत कारगर होती है। दिमाग से रिलेटेड जो भी आपको दिक्कतें होती है उन सब के लिए बहुत लाभदायी होती है। ये ब्रेन के लिए टॉनिक का काम करती है। इसमें अलर्टनेस बढ़ती है, कंसंट्रेशन बढ़ता है और नर्वस सिस्टम के लिए बहुत बहुत अच्छी होती है। तो ब्राह्मी का प्रयोग कई स्वास्थ्य लाभों के लिए किया जाता है। आयुर्वेद में इस पौधे का काफ़ी महत्व है। ये ब्राह्मी हरे और सफ़ेद रंग की होती है, इसका स्वाद फीका होता है, इसकी तासीर बहुत शीतल होती है। तो आइए इसके लाभ के बारे में जानते हैं। ब्राह्मी में औषधीय गुण होते हैं जो कब्ज की समस्या को दूर करने में मददगार होते हैं। ब्राह्मी में रक्त शोधक गुण पाए जाते हैं जिससे पेट की ये हर समस्या से हमें बचाते हैं। जिन लोगों को नींद न आने की शिकायत रहती है, सोने से एक घंटा पहले अगर वो ब्राह्मी का नित्य सेवन करें तो रात में बहुत अच्छी नींद आती है और तनाव से भी मुक्ति मिलती है। यदि आपको बालों से संबंधित कोई समस्या है, जैसे बाल झड़ रहे हैं, तो इसमें ब्राह्मी बहुत ज़्यादा लाभकारी होती है। इसके अलावा ये जो रक्तचाप होता है, बीपी, उसको कंट्रोल करने में बहुत मदद करती है। इसमें औषधीय गुण होते हैं। इसके अलावा ये हार्ट के लिए बहुत लाभदायक होती है। ब्राह्मी में ब्राह्मी ब्राह्मी नामक एक एल्कलाइड होता है जो हृदय के लिए बहुत लाभकारी होता है। नियमित रूप से ब्राह्मी का सेवन करने से हृदय से रिलेटेड कोई भी आपको बीमारी नहीं होती है। ब्राह्मी मस्तिष्क के लिए एक पौष्टिक टॉनिक है जो शांति तो देती है और मानसिक कार्य करने से जब थकान होती है तो उसमें भी बहुत आश्चर्यजनक असर देखने को मिलते हैं। जिन बच्चों का पढ़ने में मन नहीं लगता है, ब्राह्मी लेने से उनकी याददाश्त बढ़ती है, स्मरण शक्ति बढ़ती है और पढ़ने में मन लगता है और वो बहुत अच्छा उनके लिए काम करती है। जिन्हें मिर्गी आती है तो ये मिर्गी को ठीक करने में भी मदद करती है रोज़ लेने से। और जिनको पेट की समस्या होती है वो ब्राह्मी अगर नित्य सेवन करें तो उसके बहुत अच्छे परिणाम मिलते हैं। दिमाग के लिए ये डिप्रेशन जो होता है लोगों में, डिप्रेशन को ख़त्म करने का काम करती है और Mental health के लिए तो ये टॉनिक ही है, बहुत बढ़िया काम करती है Mental health के लिए, दिमाग के लिए। इसको गर्म पानी से लेना है, एक से दो टैबलेट रोज़ ले सकते हैं जैसी आपकी ज़रूरत हो। डिस्क्रिप्शन में नंबर है और जानकारी ले सकते हैं, परचेज़ कर सकते हैं। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए प्रोडक्ट की इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much.